नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज प्यार मैं हूँ आदेश कुली कुछ दिन पहले ही पढ़ान मंत्री नैंद मोदी जब एक उच्चस्तरिय बैठक कर रहे था तो उन्होंने साफ कहा था कि जितने भी राज्य और केंदर सासिद परदेश हैं वो कोरोना संबन्द कोल भी आखड़ा ना छुपाएं यानिसली किकिसी तरह का फिर बदन्त किया जाय है आख्डो को सामने रखा जाए ताकि सभी लोग इससे वाकिफ हो सकें इसके साथ इसाथ बिहार के लीडर ऑफ ओपोजिशन है तेजस्वी यादव वो लगातार बिहार सरकार के आंकड़ों को लेकर ये कहा करते थे कि खेल हो रहा है बिहार के आंकड़ों के साथ वही पप्कू यादव की बात माने वो भी लगातार दावे कर रहे थे बिहार में छुपाया जा रहा है चाहे वो कोरोना संक्रमन के मामले हो या फिर मौतों के आकड़े हो और असलियत भी सामने खुल के आ गई है बिहार सरकार ने माना है कि उनके दोरा दिये गए मौत के आकड़े जो हैं वो कम दिये गए थे और पहले कहीं आकड़ों पर ये कहा गया है कि वो गलत है और फिर से नए आकड़े दिये गया है जिसमें बहुत ज्यादा विर्दी दिखाई गई है आपको हम बताते हैं पूरा मामला क्या है इसमें कि बिहार सरकार ने अपनी गलती मानी है 54,24 नहीं 93,75 लोगों की मौत हुई है कुरोना के चलते हैं कुरोना की दूसरी लहर के दौरान बिहार में मौतों की आकड़ों उपर लगातार सवाल उठ रहे हैं खुद पतना हाई कोट ने कई बर सरकार को आकड़ों में भारी अंतर को लेकर लतार भी लगाई है चाहे बकसर में गंगा किनारे लास मिलने का मामला हो या पतना के समसान घाटों पर जल रही लासों की संख्या सरकारी आकड़ा हमेशा संदेहों के घेड़े में रहे हैं लेकिन अब खुद सरकार ने मान लिया है कि कुरोना से हुई मौतों के आकड़ों में भारी गर बड़ी हुई है बुद्धवार को स्वास्त विखा की अपर मुक्सचिव पर्तिया अमरित ने प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए ये जनकारी दी कि अब तक मौतों का जो आकड़ा 54-24 बताया गया था वो गलत है असली आकड़ा 9,375 है ये 7 जुन तक का आकड़ा दिया हुआ है दरसाट 18 मई को ही राज सरकार ने कोरोना से होने वाली मौतों के आकड़ों को लेकर जांच कराने का निर्ने लिया था इसके लिए दो तरह की टीमें बनाई गई जिनकी जांच रिपोर्ट में लापरवाही सामने आई है स्वास लिवाक की ओर से जिलो में कराई गई जांच में खुलासा हुआ है कि कोरोना से मौत के आकड़ों में घोर और नियमिता बढ़ती गई है परते अमरित ने माना कि इस सम्वेदासिन मामले में काफी और सम्वेदान सिल्टा से कारे किया गया है उन्होंने ऐसी लापरवाही पर अपने वालों पर करवाई करने की बात कही लेकिन अब तक कितने लोगों पर करवाई हुई है इस पर उन्होंने कुछ नहीं कहा इतना ही नहीं परते अमरित ने करोना से हुई मौतों की आकड़े में पकड़ी गई घोदला परवाही पर कुछ तर्थ भी गी है उन्होंने बताया कि कई सारे लोग की मौत होम आइसलेशन में हो गई काफी लोग संक्रमित होने के बाद दूसरे जीलों में चले गए जहां उनकी मौत हो गई कुछ लोग की मौत अस्पताल जाने के करम में हुई जो कुछ लोग पोस्ट कोविड में भी मौत के सिकार हुए और ऐसे में मौतों का सही आकड़ा नहीं मिल पाया हलाकि आपको बता दे कि लगातार विपक्ष सरकार पर मौत के आकड़े शुपाने का आरोप लगाता रहा सरकार ने मौत के आकड़ों में सुधार किया है लेकिन दावा है कि बिहार के ग्रामी इलाकों में ऐसे अंगिनत लोगों की मौत हुई जिने कोरोना के लक्षन तो थे लेकिन उन्होंने कोरोना की जाश नहीं कराई इसलिए वो सरकारी आकड़ों में अभी तक जगह नहीं बना पाए है तो आपको बता दे कि सरकार यहीं खुद मान रही है यहां हमारा दिया गया पहले का आखड़ा गलत था तरक भी दिया गया है तरक वह एक हद तक सही है कि बहुत सारे लोग home isolation में मर गएं, बहुत सारे लोग जो हैं एक जिले से दूसरे जिले में गएं, बहुत सारे लोग जो हैं वो हॉस्पिटल जाने के करम में ही दम तोड़ दियें, तो ग्रामिन इलाके अभी तक अच्छूता हैं, अगर ग्रामिन इलाकों में हम जानते हैं कि लोग वैक्सिनेशन नहीं करवा रहा हैं तो फिर जांच कराने की बाती नहीं होती है और इस कारण भी वो उनकी मौत हुई है और अभी तक जो है उसके बारे में कोई सटिक जनकारी नहीं मिल पाई है वही अगर हम बात करें बिहार के ही नेता है पकु यादव फिलाल अभ बता रहा है कि हमने पहले से ही कहा था कि आंकड़ों में खेल हो रहा है और दो ट्वीट किया है एक ट्वीट में है आज एक दिन में बिहार में 491 लोग कोरोना से मरे हैं कोवीड-19 इंडिया.org पर आंकड़े मौजूद हैं सरकार बताये कि आखिर इतनी मौत एक दिन में कै कैसे हुई मोदी मंगल मूँ खोलें कुर्सी-कुर्सी खिलने वाले मंद्र मजिद के नाम पर जहर घोलने वालों ठहर जाओ वरना मौत तुम्हारे दर पर भी दस्तक देगी और यहों ने इसमें बताया है कि जो इंडिया का पॉर्टल है उसमें कैसे एक दिन में 4971 जो मौ मोत है उसके बारे में दिया हुआ है वही कुछ दşekkür पहले नहीं ट्वीट किया है कि अनक्रव को चुपाया जारी किया अकनरी है कि जान भूज कर मौतों को पहले दबाया गया और अब इस जारी किया जा रहा है ये मौत गोटाला है तो अब देखने बारी बात है कि आखिर इतने सेंसेटिव मामलिप में सरकार ने आखिर ऐसी क्या और सम्वेदन सिलता वर्ती है क्या ये जान भूज के किया हुआ है या ग वो तर्क भी एक तर्क संगत है और ऐसा नहीं रहता तो स्वास्त विभाग अपने ही पहले दिये गए बयायम से नहीं मुकरता ये नहीं कहता कि हाँ वो गलत है अब सही है तो मौत में हुआ है लेकि इस पर राजनिती होना भी स्वाभाविक है सरकार को इसके लिए काफी जवाब देना पड़ेगा लेकिन आपको हम बताएं कि यह दुखत ख़बर है कि बिहार में कोरोना से लगभग 9000 लोग की मौत हो गई इस बार दूसरी लहर में तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंदा है लाइक शेर करें हमारे चैनल न्यूज प्यार को सब स्काइब जरूर कर लें धन्यवाद